फिर से एक बार ज्ञान सरोवर में आप सभी का स्वागत है और आज मैं आप सबके लिए लेके आई हूँ पंचतंत्र से एक कहानी जो कि काफ़ी प्रेरक है। कहानी का नाम है समाज प्रेम। चलिए तो कहानी शुरू करती हूँ। गंगा जी के तट पर बने शांति आश्रम में स्वामी शिवानंद जी रहते थे। इस आश्रम में उनके प्रवचन सुनने बहुत से लोग सुबह शाम आते थे। स्वामी जी अपने आश्रम में बच्चों को धर्म शिक्षा भी देते रहते थे। एक दिन स्वामी जी बच्चों को शिक्षा दे रहे थे, तभी एक चूहिया आकर उनके कदमों में गिर पड़ी। चूहिया डर के मारे बुरी तरह कांप रही थी। स्वामी जी सदा ही यही कहा करते थे, शरण में आए प्राणी की रक्षा करनी चाहिए, दुर्बल पे दया करनी चाहिए, यही मानव धर्म है। स्वामी जी ने उस चूहिया को अपने हाथों में उठा लिया और सोचा कि क्यों न मैं इस चूहिया को कन्या का रूप देकर इसे अपने आश्रम में ही रख लूं। यह दर बदर भटकने से बच जाएगी और मेरी पत्नी की संतान पाने की इच्छा भी पूरी हो जाएगी। स्वामी जी ने अपनी शक्ति से उस चूहिया को कन्या का रूप दे दिया और कुटिया में ले जाकर अपनी पत्नी को सौंपते हुए कहा, लो देवी, आज से यह कन्या हमारी पुत्री हुई। हम ही इसके माता पिता बनकर इसका लालन पालन करेंगे। स्वामी जी की पत्नी ऐसी सुंदर कन्या को पाकर बहुत प्रसन्न हुई। कितने लंबे समय से वह संतान प्राप्त के लिए दुखी रहती थी। इस प्रकार से यह कन्या उनके घर में पलने लगी। धीरे धीरे वह बड़ी होने लगी और एक दिन ऐसा भी आया कि वह युवा हो गई। युवा होने पर पति पत्नी ने उस कन्या को अपने पास बुलाकर बड़े प्यार से पूछा, देखो बेटी, अब तुम युवा हो गई हो। अब हम चाहते हैं कि तुम्हारा विवाह कर दें। मेरे आश्रम में एक से एक सुंदर राजकुमार आए हुए हैं। तुम उनमें से किसी एक को पसंद कर लो। बस तुम्हारे पसंद के युवक के साथ हम तुम्हारा विवाह कर देंगे। नहीं पिताजी, मैं आश्रम में पढ़ने वाले किसी भी युवक से शादी नहीं करूँगी। माँ ने बेटी की पीठ पर बड़े प्यार से हाथ फेरा और अपने सीने से लगाते हुए कहा, देखो बेटी, अब तुम युवा हो, अब तुम्हारे विवाह की आयु है, इसलिए तुम्हें किसी न किसी से तो शादी करनी ही होगी। माँ, क्या आप मुझे घर से निकालना चाहती हैं? बेटी ने अपनी माँ के गले में दोनों बाहें डालते हुए पूछा। नहीं बेटी, हम ऐसा नहीं सोचते।
परंतु जो संसार का नियम है, उसका पालन तो स्वयं भगवान विष्णु ने भी किया था। उन्होंने भी लक्ष्मी माँ से शादी की। अब तुम भी अपनी पसंद का वर ढूंढ लो, हम तुम्हारी शादी उसी से कर देंगे। माँ जी, आप मेरी शादी मेरे पसंद के वर से करोगी ना? बेटी ने माँ से पूछा। तो माँ ने कहा हाँ बेटी, एक बार तुम अपनी पसंद बता दो, मैं तुम्हारी शादी उसी से कर दूँगी। इतने में एक मोटा सा चूहा आश्रम में आया और बड़े आनंद से इधर उधर घूमने लगा। बेटी की बातें सुनकर दोनों पति पत्नी सोच में पड़ गए थे। उनकी समझ में यह बात नहीं आ रही थी कि उनकी पुत्री को इन सुंदर और वीर राजकुमारों में से कोई एक भी युवक पसंद क्यों नहीं आ रहा था, जबकि वह इस बात को अच्छी तरह जानती थी कि यह सारे के सारे राजकुमार अपने देश के होने वाले राजा हैं। ऐसा वर किसी भी साधारण कन्या को मिलता नज़र आए तो वह खुशी से पागल हो जाएगी, लेकिन यह लड़की तो किसी राजकुमार से शादी करने के लिए तैयार ही नहीं है। कितनी देर तक घर में पूरी शांति रही। माँ बाप तो लड़की के बारे में सोच सोच कर चिंतित हो रहे थे और वह लड़की उस मोटे से चूहे के साथ खेलती हुई आनंद ले रही थी। वह उस समय तो माता पिता को भी भूल गई थी। फिर वह सहसा ही बोल उठी, हे मेरे माता पिता क्या आप वास्तव में ही मेरी शादी करना चाहते हैं? तो माँ बोली हाँ बेटी तो फिर आप इस चूहे से मेरी शादी कर दो। यह तुम क्या कह रही हो बेटी? क्या तुम इस चूहे से शादी करोगी? माँ ने अपना सिर पीट लिया। तभी मुनिवर ने अपनी पत्नी से कहा, प्रिय, दिल छोटा ना करो। मैंने एक चूहिया को मानव कन्या बना दिया था, मगर उसने अपना जाति प्रेम नहीं छोड़ा। हमारे भाग्य में यही था। अब भूल जाओ, इस कन्या को मैं फिर से इसे चूहिया बना देता हूँ। इसकी शादी चूहे से ही कर देते हैं। इस प्रकार चूहिया अपने समाज में वापस चली गई। तो इस कहानी से हमें यह शिक्षा मिलती है, चूहिया जिस तरह से अपना जाति प्रेम, समाज प्रेम नहीं छोड़ी, उसी तरह कहीं ना कहीं हमें भी अपने जीवन में इस चीज़ को समझना चाहिए और हमें भी समाज से प्रेम करना चाहिए और मानव जाति से प्रेम करना चाहिए। तो आज की ये कहानी आपको ज़रूर अच्छी लगी होगी तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो आज के लिए बस इतना ही, अगली बार मैं फिर आऊँगी कोई अच्छी सी कहानी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।